तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का एनालिसिस। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वॉर का एक्चुअल रीजन क्या है, और मैं इस पर्टिकुलर वीडियो में दो दिन पहले मैं क्यों कह रहा था कि निफ्टी बाउंस बैक करेगा, ग्लोबल में भी काफी रिकवरी आ रही थी, ये क्यों हो रहा था, इसका पीछे का पहले वॉर का रीजन समझ लेते हैं, राइट। रशिया यूक्रेन पे क्यों अटैक कर रहा है और उसका मेन एम क्या था, राइट। रशिया यूक्रेन पे पूरा कब्जा नहीं करना चाहता, वो उसके सिर्फ दो सिटीज जो उसका कैपिटल है और उसकी जो एक सिटीज है उस पे वो कब्जा करना चाहता है। क्यों? क्योंकि यूक्रेन जो है वो नाटो, राइट, ना, नाटो बोलते हैं, जो रिश्ते नाटो वाला जोक चल रहा है उससे भी वो नाटो के साथ वो जुड़ना चाहता था। अगर वो जुड़ जाता तो क्या है, यूके यूएसए वो कोई इतने अच्छी कंट्रीज तो आप लोगों को पता ही होगी कैसी कंट्रीज है, तो वो लोग की आर्मी यूक्रेन में आ जाती, उनका जो डिफेंस सिस्टम है जो रशिया के लिए खतरा बनना चाहता था। इसलिए क्या है, रशिया ने उसके जो मेन कैपिटल है यूक्रेन को, उसके वहां पर वो अंडर कंट्रोल पे करना चाहता। बट अभी तक क्या यूक्रेन ने काफी बाउंस बैक किया, काफी अच्छा डिफेंस किया, जिसकी वजह से रशिया अभी तक यूक्रेन के उनका जो दो एम था, आप रशियन प्रेसिडेंट का जो पुतिन है, राइट, व्लादिमीर पुतिन है, उनका भी आप स्टेटमेंट भी पढ़ेंगे तो उसमें भी उन्होंने यही कहा था कि मुझे यूक्रेन पे नहीं है, वो जो उसके दो कैपिटल जो जिससे वो पूरे यूक्रेन पे कंट्रोल कर सके वो कब्जा करना है, राइट, और यूक्रेन पे पूरा कब्जा करना नहीं है। बट यूक्रेन ने अच्छा बाउंस बैक किया, अच्छा फाइट किया, जिसकी वजह से अभी तक रशिया नाकाम रहा है, इसकी वजह से ये वॉर ज्यादा छिड़ चुकी है। अब देखते हैं कि वॉर की सिचुएशन कितनी बिगड़ती है। तो चलिए इसी के साथ ये चीज पसंद आएगी तो चैनल पे पहली बार आए होगे तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है। मैं बहुत सिंपलर वे में आपको यहाँ पर मैंने यहाँ पर बताया है। अब यहाँ पे आ जाता है BANK NIFTY पे। अगर BANK NIFTY पे आप यहाँ पर बात क्या करते हैं कि अगर हमारा मार्केट आज के दिन, जैसे आप सब लोगों को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं, अगर आज मार्केट खुला होता तो आज हम लोग ग्रीन में खत्म करते, राइट, हमारा मार्केट ग्रीन में खत्म होता। मे बी हम लोग सिक्सटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड हम आज देख लेते हैं इन NIFTY 50। तो यहाँ पे आप स्ट्रेटेजी समझ लेते हैं, राइट। यहाँ पे क्या हुआ, रेड ग्रीन ग्रीन, मतलब क्रैश के बाद मतलब हम ऊपर तो सस्टेन कर रहे हैं, यहाँ पर हमें क्लियर कट देखने मिल गया है। बट हमारे लिए ये जो देखो कंटिन्यूस बाउंस बैक, ऐसे यहाँ से जब गिरा था तो ये बाउंस आया, फिर यहाँ से ये बाउंस, यहाँ बाउंस, मतलब हमारे लिए क्या है, ये जो इसका जो लो है ये हमारे लिए, ये वाली कैंडल का आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो गया है, ठीक है। मतलब हमारे पास एक नीचे को यहाँ पर ऊपर रेजिस्टेंस हमें मिल गया है, नीचे को सपोर्ट कहाँ पर मिल गया, नीचे। अब हमें कल ध्यान क्या देना है, क्योंकि यहाँ पर अगर न्यूक्लियर वॉर हो जाता तो यहाँ पर काफी कश्मकश और काफी दिक्कतें हो सकती है मार्केट के लिए, राइट। और मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लाने वाला हूं जिसमें आप पंद्रह दिन के अंदर पचास हजार रुपए कमा सकते हैं। उसका मैं शॉर्ट्स निकाल रहा हूँ, ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं, आप देख लेना, उसके पीछे का लॉजिक बहुत अच्छा है, राइट। तो वो भी देखना मत भूलना, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, राइट, उसका वीडियो जल्दी आने वाला है। अब यहाँ पे क्या, नीचे से मेरे पास एक ये यहाँ पर एक सपोर्ट है, क्योंकि क्रैश के बाद का बाउंस का जो लो रहता है वो काफी इंपॉर्टेंट रहता है, और इसका ये जो हाई रहता है वो भी काफी इंपॉर्टेंट रहता है। मतलब मेरे पास दो चीजें हैं कि मेरे को नीचे का रेंज मिल गया, मुझे ऊपर का रेंज मिल गया। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, मुझे अब इंट्राडे पे खेलना है। तो इंट्राडे पे हम हमेशा क्या करते हैं, पंद्रह मिनट का चार्ट लेते हैं, ठीक है, पंद्रह मिनट का चार्ट या पांच मिनट का चार्ट। अब हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, मैं आप लोगों के लिए डिलीट कर देता हूँ, राइट, ताकि हमें यहाँ पर बहुत क्लियर व्यू मिल जाए। तो मेरे पास नीचे से ये सपोर्ट है, ऊपर से मेरे पास ये रेजिस्टेंस है, ठीक है। अब मुझे करना क्या है, अगर कल मार्केट थोड़ा सा गैप डाउन भी खुलता है, हम मेरे को बस इतना ध्यान रखना है कि मार्केट 35,800 के ऊपर रहे, नीचे जाएगा तो मुझे यहाँ से वापस से ये 35,500, ये 35,000 के लेवल यहाँ पर खुलते दिख जाएंगे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आप यहाँ पे भी देखोगे ना, ये वाला लेवल यहाँ से ही ब्रेकडाउन आया था, यहीं से ही ब्रेकडाउन आया था, और अगर यहाँ से रिकवरी आई है तो यही वाले पॉइंट से ही रिकवरी आई है। तो मतलब मेरे लिए ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से भी अगर यहाँ पर जंप आया था ना, मैंने, मेरे Telegram चैनल पे मैंने बताया था कि ये देखो, ये एक यहाँ पर ट्रायंगल ब्रेकआउट है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो मुझे ब्रेकआउट मिला वो भी इसी लेवल के ऊपर मुझे मिला है, तो मेरे लिए ये काफी जो क्लोजिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहने वाली है। ऊपर की तरफ यहाँ पर ये जो इसका जो लास्ट क्लोज है ये 36,500 मेरे लिए इंपॉर्टेंट। अगर कल मार्केट खुलता है, ऊपर खुलता है, तो मुझे अगर 15 मिनट का कैंडल अगर यहाँ पर मुझे समहाउ यहाँ पे ऊपर क्लोजिंग दिखता मिलता है तो मैं यहाँ पर कॉल बाय करूंगा, और एल्स अब सेंटिमेंट्स फिलहाल तो नेगेटिव है, हमें यहाँ पर डाउन साइड देखने मिलती है। अगर गैप डाउन खुलता है तो ये वाले लेवल पे बाय करेंगे और 30-40 पॉइंट्स का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, एंड ऊपर की तरफ से हमारे यहाँ पर 300 टू 400 पॉइंट्स का हमारे यहाँ पे टारगेट रहेगा। हमें काफी अच्छा मोमेंटम यहाँ पर देखने मिल सकता है, राइट। तो इसी के साथ ये पसंद आया होगा तो लाइक जरूर कर देना। टारगेट है कम से कम 100 लाइक है ये वाले वीडियो का, ठीक है। और ऊपर खुलता है तो ऊपर के मोमेंटम मैं आपको मेरे Telegram चैनल पे आपको वहां पर डायरेक्ट बताता रहूंगा, लेकिन यहाँ पर पुट साइड से मैंने आपको स्ट्रेटेजी बता दी है। अब यहाँ पर क्या है, सेम NIFTY 50 में, राइट, मैं आपको HDFC bank discuss करूंगा। HDFC bank क्यों हमें यहाँ पर बाय करना चाहिए अपने पोर्टफोलियो पोर्टफोलियो में। यहाँ से देखो कंटिन्यूस बाउंस बाउंस, और एक बार ये जो ये जो इसकी क्लोजिंग है ये एक बार का लो है, जो मार्केट पिछली बार आया था तो मार्केट का यहाँ पर एक बार का ये लो है, तो मतलब ये मेरे पास रेजिस्टेंस हो गया। मैंने आपको क्या कहा, जो क्रैश के बाद अगली बार आता है उसका जो लो रहता है वो क्वाइट इंपॉर्टेंट रहता है, तो वो मेरे लिए यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट काम करेगा। मेरे पास ऊपर का रेंज मिल गया, मेरे पास नीचे का रेंज मिल गया। अब पंद्रह मिनट का चार्ट लगा है, देखो एग्जैक्टली अब हमारे लिए क्या है, मैंने आप लोगों को जो अभी बताया NIFTY 50 में भी सेम केस है। अगर हमें यहाँ पर सेवनटीन थाउजेंड का लेवल बहुत इजीली यहाँ पर देखने मिल सकता है। अगर कल अच्छा बाउंस बैक आया, अगर न्यूज और कुछ ज्यादा सॉल्यूशन आया तो मार्केट एकदम से शूट कर जाएगा, राइट। और वो जो वीडियो आने वाली है, जो शॉर्ट्स आने वाला है, उसको देखने के लिए भूलना मत, राइट। वो आपको काफी अच्छा बेनिफिट दे सकती है in terms of safe money में, राइट। तो अब मेरे पास यहाँ पर क्या है, ये जो लो है, राइट, जहां से ये क्रैश डाउन हो रहा था, जहां से मार्केट क्रैश हो रहा था, तो मतलब मेरे लिए ये 16,500 काफी इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर मार्केट कहीं समहाउ कहीं से भी नीचे आता है, डाउन आता है, तो मेरे लिए ये वाला इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। बट ये जो इसकी जो क्लोजिंग है, यहाँ पर भी एक, यहाँ पर ये हमारा एक सपोर्ट है, ये सपोर्ट है, मैं इसको यहाँ पर मार्क कर देता हूँ।
ठीक है, ये हमारा सपोर्ट है, मतलब 16,650 हमारे पास एक सपोर्ट है। अगर मार्केट कल यहीं कहीं पे भी मिलता है तो हम यहाँ पे बाय करेंगे विद 30-40 पॉइंट्स का यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। लेकिन याद रखना अपने स्टॉप लॉस से बहुत स्ट्रिक्ट रखना, मार्केट कभी भी गिर सकता है, कभी भी चढ़ सकता है, ठीक है, इसकी वजह से, क्योंकि वॉलेटिलिटी यहाँ पे अभी भी इंडिया विक्स 25 के ऊपर है, इसके नीचे गिरा तो हमारे पास ये रहेगा। अगर यहाँ कहीं ये, ये दो लेवल पे मिलता है तो हमें यहाँ पे बाय करने की राय रहेगी। अगर कल मार्केट ऊपर खुलता है और यहाँ पर, यहाँ पर कहीं पे भी दिस काइंड ऑफ क्लोजिंग दे देता है, राइट, कहीं पे भी ये वाली क्लोजिंग दे देता है और ऐसी कैंडल बना देता है 15 मिनट में ऊपर की तरफ सस्टेन कर देता है, तो हमारा सीधा टारगेट रहेगा 16,900 और यहाँ पर 17,000, मतलब हमें 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस लेना है और 150 पॉइंट का हमारे यहाँ पे लंबा टारगेट रहेगा। और मैं यहाँ पे और चैनल पे पहली बार आए होगे तो ये वाला वीडियो जो मैं इतने कन्विक्शन के साथ कह रहा था 17,500, वो बहुत जल्दी आते ही दिख सकता है क्योंकि मार्केट बाउंस बैक बहुत तेजी से करता है गिरने के बाद। और H D F C bank, ये जो आप देख रहे हो, ये जो लाइन है, ये जो रेड लाइन है, ये इसकी 200 डे मूविंग एवरेज है। आप H D F C bank का इतिहास निकाल के देख लो, H D F C bank बहुत रेयर में रेयर अपने 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे गया, सालों साल तक ये 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे नहीं आता है H D F C bank. ये वाली रेड लाइन देख रहे हो, राइट, तो अभी हमें क्या है, H D F C bank ये रेड लाइन के नीचे मिल रहा है, तो ये इसका बहुत अच्छा बाय है। और ये इसको यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसको 2 टाइम्स नहीं 3 टाइम्स हमें यहाँ पर मल्टीपल सपोर्ट्स है, तो इसके साथ H D F C bank buy करने का मेरा रिकमेंडेशन रहेगा। बट आप अपने रिस्क पे यहाँ पर बाय कर सकते हैं क्योंकि मार्केट सेंटीमेंट्स ऐसे है। This video is totally for educational purpose और मैं सेमिनार लेने वाला हूँ संडे को, तो मेक श्योर वहाँ पर आके आप ज्वाइन करिए, वहाँ पर कुछ नया सीखिए। मैं आपको सिखाऊंगा कि ऑप्शन के जो प्रीमियम के जो प्राइस रहते हैं वो कैसे डिसाइडेड होते हैं, तो उसके लिए मेरे साथ जुड़े रहें। नीचे कुछ नए टॉपिक पर अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊँ तो नीचे कमेंट बॉक्स में यहाँ पर एक कमेंट लीव कर सकते हैं वो टॉपिक के साथ, राइट। तो इसी के साथ दोस्तों आप लोगों को ये पसंद आया होगा तो चैनल पे पहली बार आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना ना भूलें। And we are very just 20 subscriber away to 700, so जल्दी से जल्दी कर देना। Thank you.